नमस्कार, आप देख रहे हैं The Boss News और मैं हूं सरफराज आलम। पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई को लेकर जो है अब सियासत तेज हो चुकी है। लगातार जो है आनंद आनंद मोहन जी की रिहाई को लेकर जो है मांग उठ रही है और इसको लेकर singhgarjnaraily जो है 29 जनवरी को होना था और उसको लेकर क्या कुछ निर्णय लिया गया है और किस तरह का अब जो सामने आएगा निर्णय लिया गया है उसमें परिणाम क्या कुछ सामने आएगा और किस तरह का आंदोलन अब करने के लिए जा रहे हैं। पूर्व सांसद आनंद मोहन जी के पुत्र अंशुमन आनंद जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। किस तरह का, क्योंकि कोरोना प्रोटोकॉल को देखते हुए सभी रैली जो है स्थगित कर दी गई थी और उसके बाद आप लोग के किस तरह की रणनीति जो है अब बना रहे हैं इसको लेकर?
देखिए, हम लोग का था कार्यक्रम उनतीस तारीख का रखने का पहले, लेकिन इक्कीस तारीख को इन लोगों ने, सरकार ने बयान दिया और आगे बढ़ाने का काम किया, छः छः तारीख कर दिया, जिस कारण से हम लोग अपना रैली जो है लगभग दो महीना हमें बढ़ाना पड़ रहा है। और अप्रैल में वीर कुंवर सिंह के जयंती पे हम लोग अपना कार्यक्रम और बड़े सिरे से करेंगे, क्योंकि सरकार जो चाह रही होगी कि डिस्टर्ब करने का, कि अगर बढ़ा दिया जाएगा आगे छः छः तारीख कर दिया जाएगा तो फिर हमारे लोगों के भी उत्साह में कोई कमी नहीं आएगी और हम लोग बढ़ चढ़ के और ज़्यादा बढ़ चढ़ के, जो पहले छोटे फील्ड में अगर करते तो अब और बढ़ा चढ़ा के हम लोग गांधी, ज़रूरत पड़ेगी तो गांधी मैदान में भी करेंगे और सीएम आवास को घेरने का काम करेंगे।
लगातार आप लोग हमलावर हो रहे हैं सीएम नीतीश कुमार के प्रति, नाराज़गी जाहिर कर रहे हैं, क्या कारण है?
देखिए, नीतीश कुमार जी जो हैं वो नब्बे के दशक से, जो लोग बिहार के राजनीति को अच्छे से जान रहे होंगे वो जान जानते हैं कि किस तरह से नब्बे के दशक से लीच की तरह आनंद मोहन जी के पीछे पड़े हुए हैं। जब ज़रूरत पड़ता है तो आ, बिना आमंत्रण के चुनाव से पहले घर पे पहुंचने का काम करते हैं और जगह-जगह कई मंचों से उनने आनंद मोहन जी के आ, समर्थन में बयान दे रखा है कि अपने तरफ से जो जितनी भी होगा संभव वो करेंगे। लेकिन हमने देखा कि किस तरह से महाराणा प्रताप के मंच से आनंद मोहन जी का नाम सुनते ही उनके शक्ल पे जो डर था वो झलक झलक रहा था। और ये डर केवल आनंद मोहन जी से नहीं, ये डर पूरे बिहार के राजपूत समाज से था।
एक और आपने गंभीर आरोप जो है अभी लगाए हैं, क्योंकि लॉकडाउन जो नाइट कर्फ्यू लगाया गया है कोरोना प्रोटोकॉल को देखते हुए, वही सिर्फ जो है रैली को लेकर लगाया गया है, क्योंकि रैली ना हो इसको लेकर लगाया गया।
ये देखिए, अभी बाहर भी अगर आप लोग देखेंगे, दूसरे देश में भी कई देशों में लॉकडाउन और मास्क मास्क पहनने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन यूपी में जिस तरह से अभी चुनाव चल रहे हैं, वहाँ पे भी जो गाइडलाइंस है वो बदले गए हैं और मतलब 500 लोगों का भीड़ जुटाने का उधर कर रखा है। तो अपने हिसाब से जब सरकार चलाती है तो इधर दूसरे जब राज्यों से हटा दिया गया तो बिहार में बस एक एक ही कारण से इन लोगों ने रखा है कि singhgarjnaraily ना होने दें।
तो लगातार आप लोग घूम रहे थे रैली को लेकर, जगह जगह गए थे, आमंत्रण दे रहे थे, अब लेकिन वर्चुअल के माध्यम से आप लोग अब करने के लिए जा रहे हैं इस तरह से।
वर्चुअल इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि बिहार ही नहीं बाहर जित, जितने भी राज्य थे सारे जगह सूचना मिल चुकी थी और कई लोगों में उत्साह था, कई लोग पहुंचना चाह रहे थे, तो उन लोगों के उत्साह को ध्यान में रखते हुए अब जो रैली है, जो जितने लोग हैं उन लोगों को वर्चुअल के माध्यम से आगे का संदेश देने का हम लोग काम करेंगे।
चलिए, कहीं ना कहीं जो लगातार जो रिहाई को लेकर जो मांग उठ रही थी वो लगातार अब उठ, उठती हुई दिख रही है। सियासत भी गरमाई हुई है। कहीं ना कहीं नीतीश कुमार पर ये लोग हमलावर हो रहे हैं, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि खुले मन से उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि जो जितनी चिंता आप लोगों की है उतनी चिंता हमें भी है। और आनंद मोहन जी की रिहाई को लेकर जो है उन्होंने रिहाई की बात कही थी खुले मन से, उसके बाद भी वो अपने बातों पर नहीं रहे, जिस कारण यहाँ पे जो उनके चाहने वाले हैं, जो पूर्व सांसद लवली आनंद जी है और उनके बेटे अंशुमन आनंद जी हैं, उन लोगों ने लगातार कई गंभीर आरोप लगाए हैं और कहा है कि जब तक आनंद मोहन जी की रिहाई नहीं हो जाती है तब तक हम लोगों का आंदोलन जो है वो जारी रहेगा।